40 km, पहला काम और सिर्फ 300 रुपए हैं जी हां फ्रेंड्स, आठ साल पहले कुछ ऐसी ही शुरुआत हुई थी मेरी प्रैक्टिस की जर्नी की फ्रेंड्स, बहुत से मेरे फ्रेंड्स हैं, जो अपनी जो टेक्स प्रैक्टिस है वो स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे होंगे और बहुत से मेरे ऐसे दोस्ते जो स्टार्ट कर चुके हैं कुछ लोग सोच रहे होंगे सर हम GST, Income Tax, Tally, Accounting सीथ करके एक अच्छी ती जॉब करना चाहते हैं तो जिन्होंने अपनी जर्णी स्टार्ट कर दी है वो भी और जो लोग अपनी जर्णी स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं मैंने सोचा क्यों ना उनके साथ अपनी जन मैंने अपनी जर्णी स्टार्ट की थी तो जो मेरा पहला experience था क्योंना वो मैं आप लोग के साथ share करूँ और मेरा experience सुनने के बाद आप मेंसे जो लोग भी practice कर रहे हैं तो अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही experience हुआ है तो comment section में मुझे जरूर बताईए बात है 2014 की जब मैंने यह decide कि अब मुझे job नहीं करनी है मुझे करनी है practice उससे में मैं CA नहीं बना था जो लोग मैंने channel पर पुराने हैं उन्हें पता है मैं CA बना हूँ 2016 में ठीक है और उससे में मैं CA नहीं बना था क्यों ना आज ही practice स्टार्ट कर देते है 2014 की बात है अच्छा अब वो लोग यहां पर रिलेट करेंगे जो लोग अभी नहीं प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हैं या नया कोई काम स्टार्ट करने वाले हैं तो एक मन में कहीं नहीं एक दर होता है कि अगर प्रैक्टिस नहीं चली तो फिट क्या करेंगे या फिर कुछ लोग ऐसे पृँदीजो आज बहुते जो मदाख उड़ाएंगे कि लोग प्रैक्टिस इनके बस की है नहीं और बसके प्रैक्टिस में चले आए तो वो भी कही ने कहीं मन में था लेकिन फिर करनी तो प्रैक्टिस थी और मुझे आज भी याद है 11 जुलाई का दिन था और हम नहीं डिसाइड किया कि चो लोग प्रैक्टिस करेंगे तो कोई क्लाइंट नहीं था किसी के पास सभी लोगों ने जीरो से स्टार्ट किया था और उसमें तो मेरे एक में जो सीनियर जो मेरे फ्रेंड थे वो अपनी ज कोटा सा अफिस लिया कि उसमें पुरानी टेबल पुरानी चेर यह दब चीज़े हम लोगों को मिल गई तो हम लोग ने पुरानी टेबल पुरानी चेर से अपनी प्रैक्टिस सटाट करी और वो जो आफिस था वो कुछ ऐसा ओफिस था कि वो कांच का था मतलब एक बजी के बैट पाते हैं तो कुछ ऐसी शुरुवात हो गई थी हम लोग ने एक सस्ता सा ओफिस मिल गया था तो जर्नी स्टार्ट हो गई इन से मिलना विजिंग कार्ट देना जो मैं आप बताता हूं कि स्टार्टिंग में कैसे करना है कि सर मैंने अब भी प्रैक्टिस टार्ट करी है उसमें था सर्विस टैक्स वैक और इंकम टैक्स तो इसी दरह हम लोग विजिटिंग कार्ट पर गईरा शॉप पे जाते थे जो होती है वहाँ जाकि लोगों बताते थे कि सर हमने स्टार्ट कर दिया प्रैक्टिस तो अगर कोई काम हो कुछ लोग तो कहते थे नहीं नहीं हमारा तो और अल्रेडी लॉयर है तो हम आपको काम नहीं दे सकते तब चीसे सुनने में आती थी तब ही एक कॉल आता है मेरे पास कॉल आता है कि एक बंदा है जिसको सर्विस टैक्स में अपना रेजिस्ट्रेशन करवाना है ठीक है अच्छा मैं बता दूँ मैंने जो प्रैक्टिस की स्टार्ट करी थी वो की स्टार्ट करी थी लखनव शहर से तो लखनव शहर से करीवे 20-60 किलोमीडर पर पड़ता है ब हमारे ओफिस ते मताब लखनाव उसे वो 20 किलो मीटर था तो मैंने सुचे चलो एक बार जाना है तो आएंगी और जाएंगे और जाएंगे और सर्विस टैक्स का रिस्ट्रेशन भी ऑल्लाइन होता था चलो ठीक है तो एक बार हम लोग मैं वहाँ पर चला गया तो जो डॉक् करते हैं एक दो घंडा मैं बैठा रहा बैठा रहा बैठा रहा फिर लॉट के आते हैं कहते हैं वह अरेंज नहीं हो पाया है आप एक काम करी अगर आ सकते हैं तो कल या परसो आईए मैं आपको कॉल करूंगा अब मुझे बड़ा वह लगा कि यार आप 20 किलो मिटर मैं आया जाऊंगा अच्छा नेंस्डे मैंने कॉल किया स्र बिल हुआ उसने कार नहीं अभी नहीं हुआ है और ज़िस क Palestin फो यम था मुझे लगा किया क्वेए Hi क्लाइंट गया मैंने कड़ा पहला क्लाइंट नसीब में ही नहीं कोछ दिनों के बाद 2-3 दिन के बाद सामने से कॉल आया कि वह बिल का अरेजमेंट हो गया है आप आजाओ मैंने का चलो एक एकसाइटमेंट होता है कि पहला क्लाइंट बनने वाला है फिर 20 कुलिमिटर में गया कि डॉक्यूमेंट्स लिए ठीक मुझे लगा है चलो मैं स्वीज बताऊंगा तो उस समय जनरल फीज चल रही थी सर्विस टैक्स की 1500 से 2000 लोग चार्ज करते थे ठीक जिस फर्म में मैंने करिए वहाँ पर ऐसा था कि 1500-2500 तो मैंने सोच चलो यार मिनिममम चार्ज कर लेते हैं पहला क्लाइंट है मैंने का 1500 रुटा है उसने का अच्छा 1500 तो आप बहुत ज्यादा बता रहे हैं ऐसा है बैसा है जैसे कि नॉर्मेल ही होता है ठीक है जो लोग आप प्रैक्टिस कर और मुझे जरूर बताना कभी क्लाइंट ने आपके ताथ नेगोसियेशन किया है 100% किया होगा इरिटेशन बहुत होती है लेकिन क्या करेंगे प्रैक्टिस का पहला रूल है अच्छा फिर क्या था अब मैंने का बारा सो और लीजिए बहुत मुश्किल से माना वह बारा सो मैंने का पैसा तो दे मनी मनी सोचा कि आप मैं जा रहा हूं तो पैसा तो दीजिए और उसने का जब टाम हो जाएगा तब मैं दोंगा मैंने का चलो अपनी जीव से लगाते हैं अच्छा उनकी जो एरिया था वह रेंट पे था तो रेंट अग्रिमेंट भी मुझे ही बनान तो एक बर मैं आ चुका था 40 किलो मीटर्स दुबारा फिर मैं 40 किलो मीटर्स फिर मैंने रजिस्ट्रेशन अपलाई करा रेंट अग्रिमेंट बनवाया उसमें 3-4 रुपए लग गए मेरे कि फाइनली रेजिस्ट्रेशन हो गया मैंने का कि मैं आपको काम करता हूँ मेल पर भीज़ देता हूँ आप मेल से बिंट आउट निकाल लेना उन्हों नहीं आप आईए मुझे बाई हैंड दीजिए आप क्यूंकि मुझे पैसे भी लेने थे मेरी मज़ूरी थी जाना मैं कि जम मैं वह पहुंचने वाला होता हूँ तो पता चलता है उनके अशिस्टेंट वहाँ पर है वह पर उनके असिस्टेंट थे तो उन्होंना काई काम करिये जो सब्सब्सक्राइब है मुझे देंदाओ मुझे पैसे लेने से दबार पैसे आ पड़े गाउना नहीं तर्से कि भाईया काम हो जाए पैसा देते रहेंगे मैं भी धीट मैं भी वहाँ डडडटा रहा चार साड़े-चार बंदा आया पांच बजे तक क्या साथ हो आ गया कि लेगा दे सर सौरी मैंने आपको इंतिदार करवाया वेट करवाया कोई बात नहीं यह रहा आपका रजिस्ट्र होगा तो 200 रुपए के लिए क्या ही वह यह आप 1000 रुपए रहें नेक्स्ट टाइम जब आईएगा तो 200 रुपए मैं उस और दे दूंगा उसको भी पता था बंदा इतनी दूर से आ रहा है 200 रुपए के लिए दोबारा नहीं आएगा एक बार में 100-700 रुपए का पेट्र मैंने लगा है तो पेट्रोल का पैसा चला गया इन शॉर्ट छे साथ सो रुपए तो मेरी कॉस्ट लग गई तो मुझे बचा कितना पहले क्लाइंट से ओली 300 रुपए बचा मेरे पहले क्लाइंट से लेकिन अब आप लोग मुझे बताइएगा जब आपका पहला पैसा ना मिले कई बश्यक्था प्रैक्टिस में कि आपको मिलता नहीं यह पर पैसा आपका बैड्र का हो जाता है मर जाता है को ये ता मेरा पहला एक्सपीरियंस और लेकिन पहला क्लाइंट जो बना था ने उसकी खुशी अलग होती आउन मुझे जरूर बताए कि क्लाम ने जब आपका पहलगा बना था तो आपको कितनी खुशी उइनती तो फिर हैर मैं वापस आया पहला क्लाइंट उसके बाद धीरे-धीरे और क्लाइंट फिर धीरे मुझे मेरे अंदर भी कॉन्विजन्स आता चला गया कि कैसे क्लाइंट के साथ बात करनी है और फिर धीरे-धीरे-धीरे आज करीब 8 साल हो चुके हैं और by God grace अब कुछ the experience हुए कभी किसी और वीडियो में इसके बार में बात करूँगा फिल्ः यह था मेरा पहला experience हैं अगर आप लोग कभी प्रैक्टिस स्टाउड करियें और आगर ऐसा को एक्सपीजन्स हुआ है तो जरूर बताईए जो लोग सोच रहे हैं प्रैक्टिस स्टाउड करने के लिए तो ऐसे experience आपके साथ हो सकते हैं, हो सकते नहीं है बलकि ज़रूर होंगे, तो कैसा लगा आज का वीडियो, comment section में ज़रूर बताइए, मिलते हैं अगले knowledgeable वीडियो में और friends जो लोग GST, income tax, इस field में अपना career बनाना चाहते हैं, उनके लिए ये channel है, सही channel पर हैं आप, न